कहीं अटक जाओ इंटरव्यू में तो डरना मत, हिचकिचाना मत, एक ग्लास भर के रखना पानी का। उससे क्या होगा कि जब आप कहीं अटकोगे तो पानी का ग्लास एक घुट लेना, ताकि आपको टाइम मिल जाएगा सोचने का, और तब तक उसको भी यही लगेगा कि ये पानी पी रहा है या पी रही है। तो उस टाइम में आप आराम से सोच के उसको रिप्लाई कर सकते हो। कहीं अटक भी जाओ तो सॉरी बोल के या फिर पोज लेके वापस उसका आंसर देना, लेकिन बिल्कुल ब्लैंक नहीं होना है, बिल्कुल ऐसा नहीं कि आप उसका जवाब ही ना दो। आप अटकोगे दैट्स ओके, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, उनको बस उसका आंसर अच्छे से चाहिए, ठीक है। वो आपका इंग्लिश इस तरीके से असेस नहीं करते क्योंकि यहाँ पे बहुत अलग अलग कंट्री के लोग आते हैं, तो एक्सेंट में भी बात करने की कोशिश मत करना, तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। बस थोड़ा काम रहना और इतना लोड मत लेना। ये एक यूनिवर्सिटी का इंटरव्यू है, कोई वीज़ा इंटरव्यू नहीं है, बट प्रिपरेशन पूरी होनी चाहिए वीज़ा इंटरव्यू के लेवल की। यहाँ पर हम बात करेंगे सबसे पहले क्या क्या क्वेश्चंस जो इंपॉर्टेंट है उनके बारे में, उनकी आपको प्रिपरेशन करनी है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आपको इंट्रोडक्शन पूछेंगे, आपके बारे में बताओ। तो आपको बताना है कि आप क्या हो, आपने क्या क्या किया है स्टडी में, या अगर कोई वर्क एक्सपीरियंस है या गैप है, वो सब चीज़ें आपको अपनी इन्फॉर्मेशन पूरी देनी है यहाँ पर, ठीक है। <clears throat> सेकेंड क्वेश्चन हो सकता है योर कोर्स डिटेल्स। तो जिस कोर्स के लिए आपने अप्लाई किया है उसका नाम, उसके कोर्स मॉड्यूल्स, ठीक है, और उसमें उसकी स्टार्ट डेट और एंडिंग डेट क्या है, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, वो सब पूछ सकते हैं। और हो सके तो मॉड्यूल्स के सारे नाम और उनकी जो थोड़ी थोड़ी डिटेल कि वो मॉड्यूल किस बारे में आप क्या पढ़ने वाले हो, हालांकि बहुत ज़्यादा डिटेल तो पता नहीं होगी आपको क्योंकि आपने अप्लाई किया है, आप खुद पढ़ने वाले हो, लेकिन एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है। फिर थर्ड क्वेश्चन जो है, how is this course related to your previous studies, ठीक है। तो जो आपने पहले अगर अंडर ग्रेड या कुछ भी मास्टर्स किया है तो उससे ये कोर्स जो आपने अप्लाई किया है मास्टर्स का या फिर जो भी है, ये उससे कैसे रिलेटेड है, आपको ये रिलेशन बताना है। और अगर रिलेटेड नहीं भी है तो आपको बताना है कि किस तरीके से ये आपके करियर में कुछ नई चीज़ ऐड करने वाला है, ठीक है। या फिर आपने जो एक्सपीरियंस लिया है, आपने आपके पास जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है उसके में ये कैसे और एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड कर पाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ बतानी है आपको। फिर चौथा क्वेश्चन है, how is this course will help you in your career, कि आपको इस कोर्स को करने के बाद में ये आपके करियर में क्या, आपके फ्यूचर में क्या चीज़ें मतलब इससे अच्छी होंगी या फिर क्या चीज़ें ऐड होंगी, तो वो भी आपको बताना है। जो आपका कोर्स है उससे रिलेटेड चीज़ें, हाँ इसको करने के बाद मुझे ये फ़ायदा होने वाला है और ये मेरे करियर में इसे चार चांद लगा सकता है, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको प्रिपेयर करनी है। फिर पांचवा क्वेश्चन है, why have you chosen United Kingdom. तो आपको बताना है कि आपने यूनाइटेड किंगडम यूके ही क्यों चूज़ किया, क्यों कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए क्यों चूज़ नहीं किया आपने। तो इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं कि आप बता सकते हो उनको कि यहाँ पे एक साल की मास्टर्स होती है, मैं अपने बहुत सारे पैसे बचा सकता हूँ और यहाँ का जो एजुकेशन सिस्टम है वो वर्ल्ड क्लास है वगैरह वगैरह। तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट आपको इंटरनेट पर मिल जाएंगे, आप जाके वहाँ पे सर्च कर सकते हो और आपको वो सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी, ठीक है। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, वाई DMU, ठीक है, अब वाई यूके तो बता दिया, ठीक है, कि आपने, आप पूछेंगे कि वाई यूके क्यों नहीं दूसरी कंट्री, तो आपको यूके के बारे में अच्छी अच्छी चीज़ें बतानी है, तारीफ़ें करनी है। वो बात अलग है कि दूसरी कंट्रीज़ में वीज़ा की प्रोसेस थोड़ी डिफिकल्ट होती है, यूके इजीली वीज़ा दे रहा है, लेकिन हमें ऐसा नहीं बताना है वहाँ पर <laughs> नहीं तो वो वो लफड़ा पड़ जाएगा, ठीक है। तो फिर बताना है कि DMU क्यों, क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि क्या बोलता मतलब कम फीस में भी एडमिशन दे रही हो, तो आपने DMU क्यों चूज़ किया। तो आपको क्या करना है, मैं आपको ये सजेस्ट करता हूँ कि दो तीन यूनिवर्सिटी दूसरी लेना जो कम रैंक की हो, DMU से कम रैंक की हो, उनमें कंपैरिजन कर देना और DMU की बड़ाई कर लेना कि भाई इसमें ये ये इसने ये कुछ उखाड़ रखा है, इसकी अचीवमेंट है और ये मेरा कोर्स ऐसा है। और अगर आपको पहले से पता है इसके बारे में या फिर आपने कुछ और स्पेसिफिक रीज़न है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नहीं हो तो आप ये तरीका अपना सकते हो, ठीक है। फिर सातवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं, your university and accommodation details. हाँ, तो आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि आपकी यूनिवर्सिटी का एड्रेस क्या है, आपका जो accommodation है आप जहाँ पर रुकने वाले हो उसका एड्रेस क्या है, किस एरिया में आते हैं, एयरपोर्ट से उनकी दूरी कितनी है, वो कितना दूर है, आप ट्रैवल कैसे करोगे एयरपोर्ट से, ये सब चीज़ें वो पूछेंगे और आपको ये बेसिक इन्फॉर्मेशन ये पता होनी चाहिए। पास्ट में ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं जिनमें कई लोगों को ये सब यूनिवर्सिटी की जो डिटेल है, कोर्स की डिटेल वगैरह बहुत सारी चीज़ें कॉमन जो एड्रेस मतलब चीज़ें होनी चाहिए थी वो उनको पता नहीं थी, उनको वापस भेज दिया गया, ठीक है। वो कनाडा से भी भेजा है बहुत सारों को शायद, और यूके से भी भेजा है। वो शायद ट्वेंटी ट्वेंटी में या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हुआ था स्टार्टिंग में, जब बहुत मतलब पी एस डब्ल्यू लॉन्च हुआ था। तो आप लोगों को आप लोगों को भी ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है, ठीक है, क्योंकि ये तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है। और क्या बोलते हैं, आठवां जो क्वेश्चन है, योर स्पॉन्सर डिटेल्स. आपको स्पॉन्सर कौन कर रहा है वो सब चीज़ें आपको डिटेल होनी चाहिए कि अगर आपके पापा कर रहे हैं, आपके मम्मा कर रहे हैं, जो भी पेरेंट्स हैं तो उनकी डिटेल होनी चाहिए कि वो लोग हमारे हमारी फीस भर रहे हैं, हमारा खर्चा सब सारा वो उठाएंगे। फिर वो पूछ सकेंगे पूछ लेंगे कि आपके जो स्पॉन्सर है, आपके पेरेंट्स है वो क्या करते हैं, आपको जो इनकम होती है वो कैसे होती है। तो आपको बताना है कि हमारा ये बिजनेस है फलाना ढिमका और हमारा पैसा इस इस तरीके से आता है। और अगर आपने पापा के अकाउंट से आपके अकाउंट में लिया है तो भी आप उनको बता सकते हो कि उन्होंने मेरे पापा ने मेरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया है वगैरह वगैरह जो भी है। और सेल्फ सेल्फ स्पॉन्सर कर रहे हो तो भी बता देना कि मैं जॉब करता हूँ, मैंने इतना पैसा कमाया, सेविंग है और मैं फीस दे रहा हूँ मेरे, ठीक है। फिर जो नौवां क्वेश्चन है वो है व्हाट्स योर फ्यूचर प्लान. उनको फ्यूचर प्लान बताना है, ये नहीं बोलना है कि मैं वहीं सेटल होऊंगा, ये बोलना है कि मैं मेरी डिग्री लूँगा क्योंकि यूके बहुत अच्छी कंट्री है, यहाँ पे एजुकेशन बहुत वर्ल्ड क्लास है, तो यहाँ की डिग्री की वैल्यू होगी वर्ल्ड में, सब जगह सब एक्सेप्ट करेंगे भाई कि यूके तो बहुत ही खतरनाक कंट्री है। तो मैं पढ़ूंगा और वापस आ जाऊंगा मेरी मेरी इंडिया में, और जो या तो मैं मेरा खुद का बिजनेस है उसको आगे बढ़ाऊंगा या फिर किसी एमएनसी कंपनी में जॉब करूँगा। ये चीज़ें आपको उस वीडियो में बत, मतलब आई मीन इंटरव्यू में बतानी है कि मैं ये ये चीज़ें हैं, रुकने का मत बोलना, नहीं तो हो सकता है कुछ लफड़ा पड़ जाए, ठीक है। हालांकि ये D M D M U क्या सॉरी यूनिवर्सिटी का इंटरव्यू है तो इसमें इतना कुछ प्रॉब्लम होगा नहीं। वीज़ा वीज़ा का इंटरव्यू होता है तब ये सब चीज़, लेकिन फिर भी आप यूनिवर्सिटी के इंटरव्यू में भी ये सब चीज़ों को ध्यान रखोगे तो आपके लिए फ़ायदा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, तो उसमें है They can ask you if you have any हाँ अगर आपके पास आपके कोई गैप है, अगर आपने कोई काम मतलब जो भी एजुकेशन और अभी के बीच में जो दो तीन साल आपने कुछ किया नहीं है तो आपको बताना है कि आपने वो, वो जो गैप है वो क्यों है। अगर आपने कोई काम किया है, कहीं एक्सपीरियंस है, तो वो सब चीज़ें भी बतानी है कि मैंने इस इस कंपनी में जॉब करी थी और ये सब चीज़ें हैं, तो इसलिए मैं बीच में इतना गैप हो गया एक दो साल का, तो वो सब उनको क्लियर करना है, ठीक है। फिर क्या क्वेश्चन की ओर जाते हैं हम। What is your passport number, passport number पूछ सकते हैं। स्टूडेंट पी नंबर, जो आपके पी नंबर जो DMU में पी नंबर कहते हैं, दूसरी यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट नंबर कहते होंगे, तो वो जो एक आप जब एक अप्लाई करोगे और आपको ऑफर लेटर दिया जाएगा तो उसके ऊपर एक नंबर लिखा होता है, तो नंबर आपको पता होना चाहिए कि वो नंबर क्या है, ठीक है। कोर्स का नाम भी और एंडिंग कोर्स की जो स्टार्ट और एंडिंग डेट है वो भी पता होनी चाहिए, ठीक है। और हाँ सॉरी, ये कोर्स फुल टाइम है कि पार्ट टाइम है, ये भी मोस्टली फुल टाइम ही होता है, हम लोग पार्ट टाइम के लिए अप्लाई नहीं करते हैं, लेकिन हमें पता होना चाहिए, just for general knowledge. Do you have any relatives, हाँ, और एक और क्वेश्चन वो पूछ सकते हैं कि आपका कोई रिश्तेदार या फिर आपके कोई दोस्त हैं, मित्रगण जो कि आपको यूके में आपके जान पहचान वाले हैं, तो आपको बताना है उस हिसाब से। वैसे मना करोगे तो अच्छा ही है कि बोल देना मेरे कोई जान पहचान वाला नहीं है, और वैसे अगर आप बताना चाहो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कुछ इतना कोई बड़ा इशू नहीं है। तो ये कुछ दस बारह क्वेश्चंस थे मेन, तो why UK, why DMU, course details, modules, module की जो इन्फॉर्मेशन होती है वो, आप कहाँ उतर रहे हो, कौन से एयरपोर्ट से, कब कैसे जाओगे और क्या तरीका, आप बोल देना कैब लेके जाऊँगा या फिर बस में जाऊँगा, पब्लिक ट्रांसपोर्ट लूँगा या लूँगी, और ख़ुद का इंट्रोडक्शन अच्छे से देना। और जो ये जो बेसिक क्वेश्चन है ना, यूनिवर्सिटी वाले इतने ही पूछ, पूछते हैं। स्पॉन्सर डिटेल भी ध्यान रख लेना, और फीस पहले आपने पे करी है या फिर कितनी करी है या फिर cas letter से पहले कितनी करोगे, वो सब चीज़ें भी उनको बता देना। तो ये चीज़ें हैं, इससे ज़्यादा तो नहीं पूछते हैं, लेकिन ये और अगर कुछ होगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो और बना दूंगा। और आप भी अपनी पूरी रिसर्च करते रहो इंटरनेट पे, और ये जो दस बारह क्वेश्चन मैंने बताया इनकी पूरी प्रिपरेशन करो। और तो all the best for your interview. और इस वीडियो में इतना ही, अगर और कुछ होगा तो मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। और आप सपोर्ट करते रहो, सब्सक्राइब करो यार चैनल को, बहुत कम सब्सक्राइबर अपना, बट ठीक है।